दोस्तों, क्या आप जानते हैं औरतों के सोने के तरीके से उनके स्वभाव से जुड़ी कई महत्वपूर्ण बातें पता चल सकती हैं। सामुद्रिक शास्त्र में स्त्री और पुरुष के सोने की स्थिति के आधार पर वर्गीकरण किया गया है। आमतौर पर सोने की पाँच स्थितियों के बारे में बताया गया है। इनमें से जिस स्थिति में आप सोते हैं, उससे आपके व्यक्तित्व से जुड़े कई राज पता चलते हैं। आज हम जानने वाले हैं स्त्रियों के सोने के तरीके से उनके स्वभाव से जुड़े महत्वपूर्ण राज। पेट के बल सोना, करवट लेकर सोना, हाथ पैर सिकुड़कर सोना, सीधा सोना और हाथ पैर फैलाकर सोना आदि प्रकार की सोने की स्थितियाँ होती है। इनमें से आप जिस भी स्थिति में सोते हैं, उससे आपकी मानसिक स्थिति का भी पता चलता है। मनोवैज्ञानिकों के अनुसार मनुष्य का स्वभाव जैसा होता है, वह उसी के अनुसार अपनी सोने की पोजीशन का चुनाव करता है। जब कोई स्त्री बहुत ही भावुक स्वभाव की होती है तो उसकी सोने की एक खास पोजीशन होती है। और जो औरतें अपनी ही मनमानी करने वाली होती है, उन स्त्रियों की भी पोजीशन एक जैसी ही होती है। तो चलिए जान लेते हैं औरतों के सोने के तरीके से उनके स्वभाव के बारे में। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही वीडियो को लाइक जरूर करें। सबसे पहली पोजीशन, पेट के बल सोना। पेट के बल सोने वाली स्त्रियों को बहुत ही लापरवाह और आलसी माना जाता है। ऐसी लड़कियां बहुत ज्यादा डिमांड रखने वाली होती है। इन लड़कियों को ऐसे लड़के पसंद आते हैं जो हर वक्त इन्हीं की बात माने, इन्हें बात बात पर सरप्राइज गिफ्ट दे, इनकी छोटी छोटी बात पर तारीफ करे और इन्हें कभी इग्नोर न करे। अगर कोई इन लड़कियों को भाव नहीं देता है तो इन्हें बहुत ही ज्यादा गुस्सा आता है। ऐसी लड़कियां अपने ससुराल में कभी खुश नहीं रह पाती। ये लड़कियां अपनी मर्जी की मालिक होती है और कभी दूसरों की परवाह नहीं करती है। दूसरी पोजीशन है करवट लेकर सोने वाली औरतें। ऐसी लड़कियां बहुत ही मेहनती और गुणवान होती है। ऐसी लड़कियां अपने काम को लेकर कभी लापरवाह नहीं होती। ये अपनी जिम्मेदारी को बखूबी निभाती है। ये लड़कियां कभी किसी को धोखा नहीं देती है और त्याग की भावना रखने वाली होती है। ज्यादातर समय ये दूसरों के लिए खुद की इच्छाओं को भी मार देती है। इन लड़कियों को समझदार और मेहनती लड़के ज्यादा पसंद होते हैं। ये रूप से ज्यादा लड़कों के गुणों को महत्व देती है। तीसरी पोजीशन है हाथ पैर को सिकुड़कर सोना। ऐसी पोजीशन में सोने वाली लड़कियां बहुत ही भावुक मानी गई है। ये धोखा, झूठ और फरेब को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर पाती। ये नए लोगों से मिलने में भी बहुत कतराती है।
इनके बहुत ही कम दोस्त होते हैं और ये हमेशा ही खुद को दूसरों से अलग रखने का प्रयास करती है, क्योंकि ये आसानी से दूसरों पर भरोसा नहीं कर पाती। विवाह के लिए ऐसी लड़कियां बहुत ही शुभ मानी गई है, क्योंकि ये अपने परिवार से बहुत ही ज्यादा प्यार करती है। चौथी पोजीशन है हाथ और पैर को फैलाकर सोना। इस पोजीशन में सोने वाली लड़कियां खुले विचारों वाली होती है। ये अपनी मेहनत से कुछ बड़ा हासिल करने की इच्छा रखती है। इन लड़कियों के बहुत सारे दोस्त होते हैं और ये सभी से खुलकर बातें करती है, अपने विचार भी खुलकर रखती है। ये लड़कियां बहुत ज्यादा बातें करती है और इन्हें घूमना बहुत ज्यादा पसंद होता है। ये ऐसे लड़के को अपना पति बनाना चाहती है जो स्त्री और पुरुष को एक समान मानता हो, जो लड़कियों पर दबाव बनाकर रखने की इच्छा न रखता हो। पांचवी पोजीशन है पीठ के बाल सोने वाली लड़कियां। इस स्थिति में सोने वाली लड़कियां बहुत ही समझदार और खुशमिजाज होती है। ये बहुत कामयाब और सफल जीवन जीती है। इनके जीवन में मुश्किल बहुत ही कम आती है। ये लड़कियां ऑफिस और घर को अच्छी तरह से संभालने वाली होती है। इन्हें घर की सजावट करना, घर में महंगी चीजें खरीदना इन्हें बहुत अच्छा लगता है। ये अपनी जिंदगी अपनी मर्जी से जीती है और इन्हें कोई रोक टोक करे बिल्कुल पसंद नहीं है। इसीलिए ये सास ससुर से दूर ही रहना पसंद करती है। तो दोस्तों, ये थे वह लड़कियों के सोने के पांच प्रकार। आप कौन सी पोजीशन में सोते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आप सभी का धन्यवाद।